अब हम इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। तो इसमें सबसे पहले ऑब्जेक्टिव है, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, यानी कि मुकुलन नाम की एक अलैंगिक जनन की प्रक्रिया होती है, विधि होती है, तो यह किस में होता है? तो यीस्ट नाम के जीव में mukulan dwara alaingik janan होता है। दूसरा प्रश्न है, निम्न में से कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो अंडाशय, गर्भाशय और डिंब वाहिनी ये तीनों मादा जनन तंत्र के भाग है, जबकि शुक्रवाहिका नर जनन तंत्र का भाग है। तीसरा है, परागकोश में उपस्थित होते हैं। पौधे में, पौधे का जो फूल होता है उसमें परागकोश पाए जाते हैं। तो परागकोश में क्या होता है? तो परागकोश में परागकण पाए जाते हैं। परागकण छोटे-छोटे दाने जैसे आकार के होते हैं, तो इनको ही परागकण कहते हैं।